दंदन सद्गुरुति रहिया स्वा आप देख रहे हैं फेट वर्सिस बंडिट मैं ड्रक्टर गुर्मोहित इंसा परम पुझनियां संदुर द्रक्टर गुर्मित राम रहिंच जैंसा असरी वालों के अन्वियाई उनकी सोच वह सच्चा ही इस परग्रम के माध्यम से आप स सामें रखते हैं तो आप सबका आज के इस लाइब डिस्कुशन में बहुत-बहुत स्वागत है जी तो आज हमारा टापिक जो है वो हमारी परसनल डेवलप्मेंट को लेकर है जो हमारी आपसी तरक्की जो हम कुछ से इन साथ साल में तरक्की कर पायां राटवा साल चल रह कि हम सीख रहे हैं खुछ से तो उसको लेके कुछ चर्चाएं हैं कुछ लोहों से बातचित होती है तो नई चीज़ें निकलके आती है और उसको लेके कुछ चर्चा करेंगी इसके लवा आपको जानकारी जो चले रही है एक बताया था हमने 23 तारीक को कि 25 तारीक को मतलब आवाज एक कोट में सुनवाई होनी थी इसकी 24 तारीक को एक सुनवाई थी किसी ने मैसेज करके पूछ आवी जो पुशाक मामला चल रहा था उसमें एक अप्लिकेशन लगाई गई थी दो प्रेमियों की तरफ से ससंगियों की तरफ से उसमें क्या हुआ तो 24 तारीक की सु सुनवाई में जो जिसने यह अच्छिकार लगाई है उसका जो वकील है उसने अगली तारीक मांग ली और लगबग सात नमबर को शायद वो सुनवाई होगी और एक न्यूस जो आई है भी हैस्जी पीसी ने बी पुशाक मामले में एक एप्लिकेशन लगाई है वो एप्ल वह अलग है और उनकी जो application है वो हमारी application के खिलाफ है तो इस तरह से है अभी हमारी application भी admit नहीं हुई है और ना ही sgpc की application admit हुई है तो वह 7 November को पता चलेगा इसके लवा जो 25 तारिक आज जो कुमनाम चथी वाला case है इसकी हाई कोट में सुनुवाई चल रही थी जो तो वो सुनुवाई अभी चल रही है आगे अगली तारीक शायद ऑनलाइन आ गई होगी तो आज उस पे बहस थी तो उसमें भी कोई फैसला आज आना नहीं था तो हमारे पास पहले गलत जान करी थी कि आज फैसला आना है पर प्रोल फैसला नहीं आना था आज बहस होनी थी तो बहस होई है अब आगे अगली बहस कौण सी तारीक होगी वो आपको अगला लाइव में आनलाइन देखके बता देंगे बात आज के टॉपिक की करें कुछ सवाल आपके सामने होंगे कि मेरे सामने जो सान जो सा सवाल आता है वो सवाल मैं आपके सामने रखता रहता हूं कि कहीं बार कुछ discussion से कुछ नया निकलाता है तो एक discussion चल पड़ा एक सवाल के उपर कि मतलब एक कहावत बोलते हैं भी जिस विक्ति की चर्चा चलने लगे ना समाज में मतलब सवाल जवाब होने लगे हैं उस विक्ति का अस्तितव गिरने लगता है तो हजूर पिताई ने जब फिल्में बनाई तो उसके बाद कहीं तरह के सवाल समाज में अलग रूप में खड़े किये गए भी क्या एक संत का फिल्में बनाना सही है या नहीं है और उसके बाद बहुत सारी चीजें उतार चड़ाओ में होने लगी अलग अलग तरीके से परस्तुत की जाने लगी जोंकि क्या है कि मालो अपनी कोई भी एक आदमी है मालो आप अपने आपको लिजिए आपके इर्द गिर्द सो लोग आपको जानने वाले हैं जब सो लोग आपको जानने वाले हैं कोई आपका करीबी दोस्त है आपको पता चले भी आपके करीबी दोस्त की बाचिच गली गली चर्चा चल रही है और उस चर्चा में कुछ चीजें सही हैं कुछ गलत हैं आपके इसाब से या कहन लोगों के इसाब से और आपके से या बंगीदास से या पंटालिस मेंबर से उसमें आपके पास संतुष्टी जनब जवाब नहीं है मतलब आप पिताजी को लेके चलिए या फिर मेरी एक आम विक्ति को लेके था या आपका कोई दोस्त है और आपको जानकारी उसके बारे में क्लियर नहीं हो रही तो आप उससे अपने आप एक कन्नी कत्राने लगोगे आपको लगेगा भी दूरी देएं तो ठीक है में नजदीक नाई जाएं दूरी देएं तो ठीक है और अपने आप अप अंचाहे मतलब चाहे ना चाहे दूरी बनाना शुरू कर दोगे तो कुछ इस तरह की चीजें 2014-15 के बा अगर बहुत से ऐसी तरह से सवाल उठने लगे तो लोगों ने जो छवी एक सादू फकीर की दिखाते थे समाज में तो लोगों को लगा भी अगर पिता जी फिलम बना रहे हैं और फिलम के साथ सवाल उठ रहे हैं तो हमें थोड़ी दूरी बनानी चाहिए और लेकिन वो स सवाल एक प्रोपेगंडा के तायत उठ रहे थे और तरीके तरिक करते करते वो 2017 में जो हुआ वो सब सामने है यह अब क्या कि जब यह सवाल उठते हैं और आपके पास जवाब ना हो तो यह सारी चीज़ें खड़ी होती है हमारी वफादारी किस्से है यह हमने तैय करना हो खुद से आप सोच के देखिए 2017 के बाद से समझ में आये की ससंग में हमने वचण सुने पिता जी हमें सब कुछ बताते थे सब कुछ समझ आता था मतलब समझना नहीं चाहा, सब कुछ मतलब कलियर बता रहे, हमने सोचना समझना नहीं चाहा, हमारे मन में सवाल उठा पिताजी को लेके, हमने बंगिदास से कलियर किया, पंतालिस मेंबर से किया, प्रवंदक से किया, सतबरमचारी से किया, गुरबरमचारी से किया, कितने सवाल ऐसे हैं जो हमारे मन में उठे और हमने सिधा पिताई से क्लियर किये अगर क्लियर किये होते तो 2017-25 अगस्त को जो मसला खड़ा हुआ तो 26 अगस्त को हम ठोक बजाके सारे के सारे एक साथ मैदान में उतर जाते जो हुआ ये गलत हुआ और हमारे को पूरी पिच्चर क्लियर है अगर हमारे को पूरी पिच्चर क्लियर नहीं थी तो इसका मतलब कुछ ऐसे सवाल थे हमारे मन में जिसका जवाब हमारे पास नहीं था वो जवाब हमारे पास क्यों नहीं था क्योंकि जो जवाब जिस रूप में हमारे पास था वो समाज में बताने लाइक नहीं था एक तरह से मतलब ये जब बताने लाइक नहीं था हम चुप कर गए है क्यों चुप कर गए कि अब इससे हमारी अपनी बेजती है हमें लगता है भी पिता जी के ओपर इल्जाम लग गया हम समाज में पिता जी के पैरोकार बनके उतरेंगे तो समाज में हमारी बेजती होगी तो कि हमारे पास सवालों के जवाब नहीं है तो लोग हमारा मजाग उड़ाएंगे और इसलिए हम चुप कर गए दिरे दिरे तकनिकी तोर पे कहलो जितनी हम कोशिश कर पाएं लोगों ने कोशिश की संगतने की इनफॉर्मेशन शेर हुई मंच बन गया एक इदर से जानकारी लिए इदर चड़ा दी इदर चड़ाई आज हमारे सामने कुछ कुछ चीजे इस रूप में आ गई भी चलो हमें जो मुकदमे हैं इन के तर्व लक्लिजस्क है जो पुलिस के पैंतरें हैं शाय के सीबीख के पैंतरें हैं जुडिचरी के पैंतरें वह में सब पता है और इसनलिए अब हम कह सकते हैं भी हाँ साजिश हुई और stamps रूप में हुई और यह तो और तरीका है और उसमें फिर हम मैनेजमेंट जो डेरे की है उसका भी रोल हम डिफाइन कर सकते हैं यह सब कुछ है लेकिन यह तकनीकी तौर पर तो है तो क्या डेरे में जितने वकील आते थे आप कभी देखना मुफ्त कानूनी सला शीवर लगता था सैंक्ड़ों की तादात में वकील आते थे तो क्या उनको वो तो कोई दिखे नहीं पिताजी के पक्स में खड़े हुए है उनको भी नहीं पता था पिताजी के केस में क्या हो रहा है क्या वो भी नहीं समझ सकते थे अगर उनको जरा से भी परवा होती है वो भी क्या करत भी एक decided case है, application लगाते है, copy निकलवाते, study करते, लोगों को बताते, जो वो सेवा के तोर पे संगत को free में कानूनी ग्यान दे सकते हैं, तो वो पिताजी को लेके नहीं कानूनी ग्यान दे सकते हैं, भी पिताजी के मसले में क्या गलत हुआ है, एक camp लग रहा है, कानूनी अब येगी file को बतल-बतल के वकीलों के पास लेजाते जाओ, आपको 10 वकीलों की सलाह मिल जाएगी, लेकिन जब यही मसला पिताजी के साथ आगया तो सासंगत को किसी वकील ने जानकारी दी, नहीं दी, जो भी वकील थे, आगे लगने वाले या दिखने वाले में, इन तो वहां तक पुंचा देंगे, वहां से जवाब लाके देंगे, यह सब चीजें चली, इस सारी खिचड़ी को समझने की कोशिश करो, इस सारी खिचड़ी में हम कहां खड़े हैं, हमें क्या चाहिए, कुरान शरीफ है, किताब, मुसलमानों की, पवितर पुरान शरीफ, इसलाम धरम में आती है, उसमें एक वर्ड आता है, जिकर, जिकर वर्ड हाला कि वो जिकर वर्ड का उनके यहां जो स्कोप है मतलब उसका जो फैलाव है उस शब्द का वो बहुत बड़ा है मतलब उसको भगती कहलो भगती के दारे में बहुत बड़ा शब्द माना जाता है जिकर विजिकर में जाना आत्मिक चिंतन करना भी जिकर का वर्ड क्या है भी जिकर और फिकर सत्तगुरु का जिकर सब से उन्ची भकती है जिकर क्या है जिकर है भी चिंतन किस चीज का है च्छोटा शाथ धारण देत हम आपको हमने थोड़े दो दिन पहले आपको कल 23 तारीक को 22 तारीक को बोला एक भाई के यहाँ आग लगी कि यहाँ आग लगी और कि भी यह पैसा चाहिए उसको तो बहुत से लोगों परशानी इस लोगों परहे में भी बात करनी थी बहुत से निया पता नि बैंक अंजान प्रांजेक्शन देखके कहीं बार दिक्कत पैदा कर देता है कोई चेक लगा देता है अपने आपी तो ओनलाइन ट्रांसफर कर रहे हैं ऐसे कर रहे हैं वैसे कर रहे हैं इसमें क्या एक केस आया मेरे सामने उस केस में क्या है भी किसी विक्ती ने क्या है कि लिहाज निकालने शुरू कर दी इस पैसा देने के नाम पे पैसा देने के नाम पे लिहाज निकालने शुरू कर दी लिहाज के नाम पे तोस्ती बनाने शुरू कर दी ऐसे विक्ती ने जो कभी हमारे साथ था ही नहीं कभी भी तो उसने दोस्ते बनानी शुरू कर दी लिहाज निकालनी शुरू कर दी क्यों सेवा थी बैंक अकाउंट नंबर था ओनलाइन ट्रांजेक्शन करनी आती थी नहीं हो रही थी तो किसी चलो एक नंबर हमने और जारी किया विकरम जी का घंगानगरवाले विए उनके नंबर के थ्रू कर दो वो आपकी नेट बैंकिंग से पैसा डाल देंगे तो भी अगर उन से नहीं हो रहा था विकरम जी का नंबर जारी कर दिया था फिर मानलो चलो एक आते जिनको लोग जानते हैं जैसे मानलो मुझे जानते हैं या फिर संजीव जाजी को जानते हैं या फिर पाल आपके पैसे देने से बंदा कोई अमीर नहीं हो जाएगा और ना देने से कोई गरीब नहीं हो जाएगा आपने सेवा करनी है, फल पिताई ने देना है, बैंक अकाउंट आदमी का हमने दे दिया, जितनी उसको जूरत है, उतनी हम पूरी करनी पारे, पर मैं पता है, हजार पंत सो करके, तोड़ी बोट करते करते, दो तिन लाख रुपए जिस तरह भी जमा कर पाएंगे, विचलो ह वो अपने छोटे मोटी रिपेयर करा के अपना काम निकाल के इतना है भी बुखा ना मरे, उसके मजदूर बुखे ना मरे, यहां तक है, लेकिन जब लिहाज निकालने शुरू करती, तो यहां से मतलब यह नहीं है, भी आप हमारे ग्रूप में सेंद लगा रहे हो कुछ, म हमें लगने लगता कहीं बड़ी है, जो काम हमने मैनेजमेंट के साथ किया 2017 तक, वही काम हमारे साथ होने लगा, भी मैनेजमेंट के साथ में लिया आजे तो पाड़ी यह वाला ब्रमचारी मेरी बात पिताजी तक पूंचा देगा, यह वाला ब्रमचारी हमारी इस पर बात यह सब चीजें चलती हैं तो यही चीज हमारे साथ चलने लगए मौन लो कभी ऐसा है जी मुहित से लियाज निकाल के रखनी चाहिए या विरपाल वें जी से लियाज निकाल के रखनी चाहिए या सैम जी से रखनी चाहिए, किसी ना किसी से रखनी चाहिए, ये क्या एक वेपार है? मैंने आपको बताया न, सैंकडो वकील आते थे देरे में, संगत को फ्री घ्यान दे सकते हैं वो, अपनी नोकरी छोड़के, अपना कारोबार छोड़के आते, इन साथ सालों में आया कोई से वकील निकल के सामने, एक सिंगल वकील जो उस चेंप में आता हो, और उसने सामने आके आपको बताया हो भी पिताजी के केस में ये दिक्कत है हमने भी जो वकील किये वो सारे गयर ससंगी है पैसे लेके काम करते हैं फ्री में कोई नहीं करता है ठीक है कोई आया एक भी वकील है इतने भी लिए बाहर के लिए ना वकील तो प्रीमी वकील तो कोई नहीं आया त तो फिर वो वाक्य में क्या सिवा करने ही आते थे डेरे में या बिजनस लेने आते थे बहुत सारी चीजें हैं आपके दिमाख में गुमने लगेगी एक दुकांदार है उसकी दुकांदार ही नहीं चल रही उसको लगता है भी या चदा चलेगी यहां डेरे के प्रेमी बहुत रहते हैं इस इलाके में क्यों ना इनके साथ चला जाए गुरु जी की फोटो लगा रहेंगे दुकान पर 25 अगस्त का दौर आया पोटो अठागे घर में वापिस रख दी कि अब तो रहने दो अब तो समाज का जो बहुमत है दूसरी तरफ है तो लोगों के लिए लिहाज है रोहानियत नहीं है कहीं नहीं है आपको कोई सवाल पूछे आपके गुरु जी न करो क्या पड़ना इन चक्रों में असल में क्या है क्योंकि आपका सुविधा का दायरा खतम होगा जो व्यक्ति आपसे बात कहें ना बिगर बैठो चुप चाप गुरु गुरु करो सिमन करो दो तीन तरह के लोग मिलेंगे एक जो मनलव एक्टिव खड़े हमारे साथ एक होंगे जो एक्टिव नहीं है जो मतलब न्यूट्रल है जो चुप चाप घर बैठ गए तीसरे वह जो आड़म ब्लोक के जंडे उठाए घूम रहे तो बहुत सारे बंदे जो हैं न्यूट्रल बैठ गए वह सारे बंदे चलो हमारे साथ भी जुड़े कुछ पर्त्यक्स त पिता जी का वकील होने के बावजुद कभी वह आपको अगर लगता है वह फ्री में काम करता था उसने फैसला आने के अगले दिन मेडिया में इंट्रिव दिया मैं किसी डेरे को नहीं मानता मैं तो पैसे लेके काम करता हूं सिधी सीवा तो वह तो कभी केंपों में सेवा भी नहीं आया चलो बात वापस हम वहीं पर लेके आएं कौन दिखता आपको सेवा करने वाला सब व्यपार साधर रहें सब अपनी लिहाज पाल रहें कोई नहीं है और घर बेढ़ जाओ चुप-चुप क्या करोगे क्यों क्यों कि आपको लगता है भी अब इमेज सही नहीं ह आपकी जड़ा सी इमेज उठने लग जाए मार्केट में आपसे क्यों लिहाज मनाएंगे लोग जिसकी मार्केट में इमेज उठ रही है उससे लिहाज बना के रखो क्योंकि उसकी इमेज के आसरे अपनी इमेज चमतानी हैं जब संगत को यह समझ आ गया आपको लगे भी faith versus what डिक्ट ने संगत तोड़ दी या संगत डेरे आना बंद कर गी संगत नामजर्चा में आना बंद कर गी संगत एक image पर खड़ी थी वो image पिता जी की image पर खड़ी है पिता जी की image सही है तो संगत उस image के साथ खुद को जोड रही है जरूरी नहीं है कि वो संगत में सारे के सारे आशिक हैं या सारे के सारे रोहानियत में अबवल दर्चे के लोग हैं वो पिता जी की image के साथ खुद को जोड के खड़े हैं उस image में डेरे के दाएरे में हनी प्रीत की परबंद कों की image अच्छी है तो लोग अपने आपको प्रबंद कों के साथ जोड रहें जिसकी पिताई तक पकड़नी बनी उसकी प्रबंद कों तक बन गई सब ने अपना अपना एक रेफरेंस ले लिया जैसे पिताई जी की image society में दिखाई गई भी मेडिया के जरिये भी गिर गई लोगों ने अलग होना शुरू कर दिया फिर management की भी गिरती गई management को छोड़ना शुरू कर दिया एक stage पर मान लो जिन लोगों को लगा नहीं या हम तो गुरू के इतने उपकार हैं गुरू के प्रति एक रितगन कैसे हो सकते हैं इनको थोड़ी बहुत रुहानिया तो पता दी या ससंग सुनते थे या उनको पता था भी उनको समझ में आया भी या गुरू के प्रतिता हमारी वफादारी है अगर Adam Block गलत हुआ तो क्या वह गुरू थोड़ी गलत हो सकते हैं अगर हमें जानकारी नहीं है तो जानकारी जुटाएंगे गुरू के प्रतिय हमारी वफादारी है वो तो रखनी है तो एक भजन आता है जब मसल़ा प्रेम दा उन्दा है तो इज़हार भी करना पहिंदा है फुला नलवद के कंड़या नो प्यार भी करना पेंदा है मसला आगया प्रेम का भी यार लोगों के सामने गुरू की इमेज गिराई जाने लगी मीडिया के जरीए तो मसला जब प्रेम का आया फिर आपको इजहार करना था कि हाँ हम गुरू के प्रेमी हैं अब उसमें फूल थोड़े ही मिलने थे जब मसला प्रेम दान दा है इजहार भी करना पेंदा है फुला ना लवद के कंड़या नो मसला प्रेम का था ना आपको जाहिर करना था खुद को प्यार किस्से करना था कांटों से तो दुनिया ही ऐसी यह प्रेम की अब जिकर क्या है विचिंतन मुझे बताओ किसी को बताओ ना बताओ अपने आप से पूछो बैठके कितने दिन चिंतन किया था कितने दिन चिंतन किया था बैठके आपने 25 अगस के बाद कि भी क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए 25 अगर 17 के बाद कहां खड़े हैं हम क्या सिरफ डेरे जाके आना मत्था टेकना नाम जर्चा सुनना परशाद खाना लंगर काना यहीं तक से मित थे प्रेम किस्से था गुरों से पिता जी की जगा आपका अपना घर का कोई प्रिवारिक मेंबर जेल में बंद होता तो हाथ पैर नहीं मारते चिंतन करते ना चालिस जगां से सला लेते में क्या करना चीए क्या होना चीए कितनी बाग दोड़ करिया आपने यह जानकारी जुटाने की भी आखिर पिता यह को जेल में जाना क्यों पड़ा कितना कुछ था कितना क्या किया क्या नहीं किया आपको अपने आपको पता अपने आप से बुच्छिए कहां खड़ा था हमारा परेम कहां खड़े थे हम नहीं पता था तो अब क्या है अब मालूम कहें जी तो लिहाज पाल लेते हैं किस चीज़गी आपको क्या गरंटी है कि भी कुछ होगा जो गुम नाम चिठी की बात पूछ रहे हैं मैं जी वो सुनवाई में आज भैस हुई है फैसला नहीं आया भी आगे भी शायद अगली पेशी पे भी नहीं आई तो हम चलो वापस टॉपि है वो सवाल रखते हैं अब या गुरू को फिलम में आने की क्या पड़ी थी मेरे सामने भी सवाल आया हाला कि उस टाइम मेरे को जवाब सूचता नहीं ता लेकिन एक दिन सूच गया मैंने का जितनी फिलमें हमारे गुरू जी ने बनाई है ना उससे दस गुना ज्यादा है आपके गुरू जी ने बनाई है बोला हमारे गुरू ने कौन सी फिलम बनाई है अगर यह आपका गुरू कौन है बोला गुरू गुरंच साहिब हमारे गुरू है मैं का जी कितनी फिल्मों में रोल प्ले किया है गुरू गुरंच साहिब ने आप सोचके देखिए कितनी फिल्मों में रोल प्ले किया है, आपको बहुत सारी ऐसी सिखी बेज्ट फिल्में मिलेगी, खास दोर पे पंजाबी फिल्में, जहां आपको ये चीज दिखेगी, भी गुरुगरन साहिब दिखाया जाता है, कोई पढ़ रहा है, किसी की शादी हो रही है, तो उस पिच्चर के उस सीन में गुरुदवारे का एक सेट क्रियेट किया जाता है, उस सेट क्रियेट में एक पालकी साहिब बनाया जाता है, उसमें गुरुगरन साहिब को सुशोबित किया जाता है, तो क्या वाकई में वहां पे गुरुवानी किरतन हो रहा होता है, या नहीं हो रहाता है एक्चल में तो वो गुरू है ना तो वो फिलम में रोल बले गार रहा है उसका जो कागच आंग आए है उसके रिफ्लेक्टर लाइट लगती है जो पाठी है उसकी प्रॉपर दाड़ी दुड़ी पगड़ी पुगड़ी सेट होती है आस पास का एंवार्म का कमरा है किसी में गुर्दवारा है ऐसे गुर्दवारे भी देखे हैं हमने तो जब यह चीज फिल्मों में उतरती है तो क्या वो फिल्म में रोल प्ले नहीं होता तो क्या उस समय में वास्तर में किर्टन चल रहा होता है नहीं ना चल रहा होता है तो अब मसला ये की बोल साहिब तो बोल नहीं सकते हैं घिल जुल नहीं सकते हैं जीवित गुरु ना तो आपने कटकुटले बना लिया अपने गुरु को जब चाहोगे जिस फिलम के सट से बार ले जाओगे यह होगा तो एक आधी बार बीच में एक न्यूज भी आई थी, किसी ने शोर मचाया भी या रगुरुगुन साहिब का ऐसे इस्तेमाल कर रहे है, एक गाना देखा मैंने, उस गाने में क्या है भी एक लड़का लड़की की शादी हो रही है, उस में से एक लड़का शायद क्रिश्चन है, या सिख है, या लड़की की सिख है, दोनों में से एक सिख है और एक क्रिश्चन है, तो उस गाने में क्या हो रहा है, एक ही फिलम का सेट लगा हुआ है, शूटिंग का, एक तरफ गुरदवारे का सेट बना हुआ है, एक तरफ चर्च का सेट बना हुआ है, तो एक बार उसकी शादी गुरुद्वारे में जैसे वो नंद कारज करते हैं वैसे शादी हो जाती है उसी गाने में पैरलल उसी गाने में उसकी शादी चर्च के पैटरन पे होती है और चर्च के पैटरन में जब शादी हो जाती है तो उसमें रेड वाइन शेयर करते हैं शराब होती ए गुरु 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 लोग पंजाबी फिलम इंडस्ट्री के हैं तो उन्होंने ये चीज क्लियर की है कि जो गुरुगरण साहिब इस्तेमाल होता है गुरुद्वारे का सेट बकायदा शूटिंग में गुरुद्वारों को भी पैसा दिया जाता है आली में फिलम आई है अर्दास सरबत देप ले मतलब क्या है भी धार्मिक चीजें है शूटिंग में फिलम में क्या वो चीजें जो शूटिंग में दिखाई गई तीर स्थान क्या है वो सिनेमा में एंटर्टेन्मेंट होता है सिनेमा में भगती नहीं होती वहाँ पे सवसंग नहीं लगता है एंटर्टेन्मेंट होता है जब आप कह रहे हो भी आपका तीर स्थान फिल्मों में दिखाया जा रहा है और उससे लोगों के अंदर बगती भाव पैदा किया जा रहा है तो यही काम तो हम ने किया यही काम तो अज़र पिता ही ने किया डेरा ही तो दिखाया लोगों में बगती भाव पैदा किया तुम अपना तीर स्थान दिखाओ तो उसमें बगती भाव पैदा होता है फिलमों के अंदर हम अपना तीर लगा दिये ये लगा जाएगी ये लगजू लगेगी क्या ना क्या चार एक पर यह क्या है सच जित दा इसने लिखा है क्या लग जाएगी, तो जो पतिर स्थान दिखाया गया है वो तो औरिजनल है उसका तो डुपलिकेट सेट्निया बन जाएगा, तो क्या ऐसा होता है, मतलब एक सवाल है, फिर एक सवाल उठा, किसने सवाल में मतलब ऐसी लिखा गई फेस्बुक पे कोई कमेंट आया हाला कि ये वो कमेंट डिलिट कर दिया तो कमेंट आया जी कहते जी आपके राम रहीम जी को सबसे ज़्यादा ग्यान है तब ही तो अदालत ने उन्हें जेल में डाले तो मतलब एक तंज कसा था अब त इतिहास उठाओ इसाम वसी साव का गुना गया था उनका गुना ये था कि उन्होंने उस टाइम के सब्ता की सोच के अगेंस्ट कुछ बोला सब्ता को पंसंद नहीं आया उस समय की अदालत ने उन्हें सूलीबे चड़ाने की सजा सुना दी ऐसे मुसल्मान धर्म में भी अनेकों सूफी फकीर हुए सूफी संत हुए या पैगंबर हुए जिनको सजा सुनाई गई सिख इतिहास में हिंदों में भी आप आओ तो कबीर साब को सजा सुनाई गई संत कबीर जी को और कितने और आपको संत मिलेंगे जिनको सजा सुनाई गई और इसलाम में आप आओगे ना तो एक हजरत बिलाल आप कभी इंटरनेट पे देखना हजरत बिलाल का वाक्या है तो हजरत बिलाल को बहुत सारे जो भकत अवल दर्जे के माने गए हैं पैगंबर मुहम्मद साब के तो हजरत बिलाल अफरिकी नागरिक था एक जो अवल दर्जे का भकता हजरत पैगंबर मुहम्मद साब को कितने तसीहे दिये गए थे, किसलिए भी उनको पेगंबर मौम्मद साव से प्रेम था, सिर्फ इस वज़े से, और उसके बाद आप सिखितिहास में गुरु नौनक देव जी को जेल बेजा गया, गुरु अरजुन देव जी को शहीद कर दिया गया, गुरु तेग बहादुर जी को अगटना करम चला, राजा ने कितनी नराज़की दिखाई और उसके बाद ये गुरु गोविन सिंग जी के तो दो चोटे साहिब जा देते उनको, इन सब को किसने सजा सुनाई थी, अदालतों नहीं थे सुनाई थी, इन लग गुना क्या था, इनका गुना ये था भी इनक के पास, क्या ये लोगों को मार रहे थे, क्या ये लोगों को लड़ा रहे थे, क्या ये लोगों को मानमधिकार छीन रहे थे, क्या लोगों को कुछ गलत सिखा रहे थे, समाज भी गाड़ रहे थे, नहीं न, इनके पास ग्यान था, ग्यान क्या करता है, ये ग्यान लोगों अच्छा ये किया रहे हैं लवीदास महराजी का भी कतल हुआ था इमें कोई इसकी जानकारी नहीं है मैं पढ़ूँगा इसके बारे में तो एक रहे छटे गुरुप साहब को भी गुवालर के किले में कैद किया था हाँ उनको भी 12 साल चाहिद किया था मतलब इन संतों पर मैं आपको वैसे ही बता देता हूँ समझता आप समझे जाओगे भी किसका लिया हुआ जिस भी स्थान पर जिस भी तीत स्थान पर जाते हो वहां की जो भी व्यवस्था है क्या उसने कभी कोई ऐसा संदेश दिया कि आज हम इस भाईचारे को अपने भाईचारे में शा जाओ आपको फत्वे सुना दिये जाएंगे आपको हुकम नामे सुना दिये जाएंगे आपको आदेश सुना दिये जाएंगे आपको ये सजा दी जाती है आपको रिवार्ड दिया जाता है मान लोगधारन के तौर पर ब्रहमन समाज की कोई सब है और कोई ऐसा व्यक्ति ह जो दलित समाज का हो और ब्रामन समाज के उपर कोई उपकार कर दे, कोई किसी की जान बचा दे, उपकार कर दे, ब्रामन समाज गए भी इस दलित व्यक्ति ने हमारे उपकार किया है, हमारे परिवार पर, मारे खांदान पर या कुल पर उपकार किया है, इसके कुल को हम आज स ब्राम्मन कुल में शामिल करेंगे और बराबर का दर्जा देंगे, कभी सुना आपने कोई भी ऐसी ऐसा संगठन हो जो आपको जोड़े, जो आपको बराबरी का दर्जा दे, अपने, जो आपको समान ले आए, सिवाय डेरे के, हजुर बिताई के, मिलेगा इनीना, कि पुलि स्थाने में अगर एक हफ़ते तक F.I.R. दर्ज ना हो, इसका मतलब क्या होता है, D.C. बोलता है, पुलिस स्थाने को भी क्या बात भी तुमारे इलाके में बड़ी शांती है, तो इसके दो कारण है, या तो शांती बहुत है, या पुलिक ने पुलिस के खिलाफ एका गर ल पुलिस की दो नंबर की कमाई कैसे आईगी, नेतागिरी कैसे चलेगी, लोगों को जब आपस में लड़ेंगे नहीं तो अपनी अपनी लियाज कैसे निकलेगी, वोट कैसे मिलेगा, इसलिए लोक तंतर की प्रक्रिया जो है, वो एक स्चेज़ पर जाके समाज का गहत करती है, क्योंकि लोक तंतर की प्रक्रिया आपको बांटना सिखाती है, और बटोगे तो आप एक दूसरे को वोट दोगे, लड़ोगे तो एक दूसरे के गोट में जाओगे, तो एक हफते तक एफायर दर्ज नहीं हुई, तो डिसी बोलेगा ना वियार ऐसे चलता रहा, फिर अपना रोटी पानी बंद, उपर बैठी अदालत भी तो बोलेगी, अगर केस ही नहीं आया, तो हमारी रोटी कहां से चलेगी, तो मतलब क्या है, जो पुलिस का सिस्टम है, जो लौ इनफॉर्समेंट सिस्टम जो है, इस लौ इनफॉर्समेंट सिस्टम में, पुलिस की तब जब दर जोने बंद हो जाएंगे तो हमारी पूछ नहीं है तो इसमें कारण या तो समाज में शांती है या समाज पुलिस के खिलाफ एक जूट हो गया है अगर शांती है तो तो अच्छा है समाज पुलिस के खिलाफ एक जूट हो जाए इसे इसी बाशा में कश्मीर कहे अब यह बोल रहा है रहूल शर्मा जी, DC का FIR से क्या ले ना, कुलिस का इंचार्ज SP होता है, DC पूरे डिस्टिक का इंचार्ज, मेरा एक एक्जम्पल है कि जो ववस्था सरकार आपके ओपर बनाए हुए है, यह ववस्था लोकतंतर है, इस लोकतंतर में आपके घर में पां 500 वोट है, आपके घाओं में 5000 वोट है, यह कसबे में 5000 वोट है, आपके जिले में 5000 वोट है, इस सारे वोट एक आदमी को जाएंगे कब जब आप एक जुट है, अलग-अलग कैसे जाएंगे, अगर एक की जगा दो परत्याशी आएंगे, तो वो अपना वोट खीचेगा, के लिए वो परत्याशी तोड़ेगा. कैसे तोड़ेगा? दो गुट बनेंगे, तीन गुट बनेंगे, चार गुट बनेंगे, दस गुट बनेंगे. यह ववस्था कौन संभालता है इस जिले की एक एक शहर की? डीसी संभालता है. पुलिस क्राइम को रिपोर्ट करती है, क्राइम को होने से रुकती है, पुलिस भी जिस क्राइम को रिपोर्ट करेगी उसके लिए भी उसको magistrate चाहिए, SDM, SDM के उपर district magistrate चाहिए, अपने लेवल पर पुलिस भी खुद नहीं कुछ कर सकती, उसकी भी एक limit है, एक stage तक, तो हर चीज एक शहर में DC ही शहर का मलिक होता है, तो खेर, मेरा कहने का मतलब है, जब आपको, आपकी demand एक से ज्यादा लोगों के है, मतलब आपको पता है, द बड़ाई होगी, तो सुला होगी, सुला होगी तो आप पंचायत में बैठ होगी, SDM के पास आओगे, BC के पास आओगे, सुला कौन कराएगा, पुलिस थानों में जाओगे, एक stage पे आके मामला निप्टेगा, वरंट किसने जारी करने है, magistrate में, आपके उपर कारवाई के सुला कर लोगे, magistrate रुक जाएगा, तो ये सारी चीजें क्या है, जब कश्मीर बन जाएगा, अब इस society एका कर लेकी, पुलिस के और फोज के खिलाफ, यही होता ना कश्मीर में, फोज का साथ नहीं देते हैं, आप कभी कश्मीर में जाओ, तो गुलमारग में, या सोनमार या फिर जो पहल गाओं है, इन सब को छोड़ दो, अमरनाथ यातरा को छोड़ गे, कभी कश्मीर के गाओं में जाओ, कि वहां पर समाज में, उनकी समाज में एकता है, किसके खिलाफ, पुलिस के और फोज के खिलाफ, वहां किसी फोजी की दूटी लग जाए ना, उसकी ड प्रूट प्रूफ जैकेट पहने के बंदूग लेके घड़ने हैं और वहां के रहने वाले लोग उससे पणी भी पूछने नहीं आएंगे और उसको अचानक से ओडर आएगा भी यहां पर ड्रोन उड़ता दिखा इस गाउं की तलाशी लेनी है अब उसका गाउं में समर्थन करने वाला कोई है नहीं तलाशी में उसके सामने कब आं तक वादी आजाए उसको पता नहीं तो वहां कितना ही बड़े से बड़ा फूज कि पुलिस जाती करती है तो समन्न वे बिठाने वाला जेभी भाई बोल रहें ना डी सी समन्न वे बिठाने वाला जिला पुर्षासम्द सरकार के इस औरोने नाचता है बी यार यहां रोडा पड़ा रहेगा तब ही तो रास्ट्रवाद का जंड़ा रहेगा था जा मति democratic तो बाट कौन रहा है समाज को ओर जोड कोन रहा है तो संद की गलती कहाँ है संद की गलती यहीत होती निखिए पास ग्यान है समाज को जोडने का और जब आप से कोई सवाल पुछें अब आप दोना जवाब वे आप जिस धर्म क्या ठेका उठाए खड़े हो जिस धर्म का जंड़ा उठाए खड़े हो या जिस धर्म के जंड़े के नीचे खड़े हो उसने कभी किसी को जोड़ना सिखाया किसी को भी धर्म ने तो सिखाया लेकिन ठेकेदारों ने जोड़ने दिया तो फ़र गलत कौन तो उसने लिख तो दिया कमेंट मजाक में लेकिन हमें हमारा जवाब मिल गया तो आपको आपका जवाब मिल जाना चाहिए मतलब कुम फिर के बात वहीं आए विज्ञान क्या है अब ये सारी वफदारी किसके लिए आपको मुझे लगता शायद बैंजी क तो नहीं लेते हैं टाइम में के प्रस कम है तो इस सारी जानकारी किसके लिए है है भी आप साथ साल से मौन लो चार-पांच साल तो में बोलते हो गए या पहले पोस्ट भी डालते थे बहुत से लोग तो शुरू से भी एक्टिव थे और कोई कमेंट लिखता था था कोई लेकिन आपको दिखता है भी आपका एंड का है कल को पिता जी आ जाए तो कोई आपके पास फ्यूचर प्लाइन है अपने लिए या पिता जी के लिए इतिहास मादने कुल का धरम होता एक मतलब पहले क्या होता था धरम हिंदू मुस्लिम सिक्ष हिसाई नहीं होते थे कर्तव्य कोई धरम कहा जाता था मानलो एक आदमी ने कर्तव्य पाल लिया कभी मैं तो धरती पे गंगा नदी लेके आऊंगा अब उसने पाल लिया तो उसने पूछा गुरुओं से कह जी नदी गंगा नदी धरती पे कैसे आएगी भी तो बोले भी क्या जरूरत है गंगा नदी गी बोले जरूरत है साय जी जो दक्स था ब्रह्मा के दस हजार पुत्तर है जो हमने गोद लिये थे इनको मिल गया शरा आःधा इनोंने की किसी पुझीर को श्रेट दिया इनको श्राप मिलिगा आप जब तक इनके उपर गंगा का पानी Hills नहीं मिलेगा आप अब फकीर ने श्राप दिया जरिया बना और जरिया बना तो कही यह जार ऑनगा कैसे आएगी पा यह मार कुल का कर्तव ओ आँ में लानी पढ़ेगी नहों बोला जी ऐसा है भी जब आप जिंद्गी के जिंद्धव जो है अगर आप जब अपने करतवियों से मुक्त हो जाओ उसके बाद आप भक्ति करो तो जैसे addicted करतवियों से मुक्त होते, अपने बच्चों की शाधियां कर लिए, बच्चों को राजपाट संबल वा दिया, राजा का कुल था वो, तो उसके बाद वो बाकी बच्ची सारी उमर भगती में लगाते थे, हर राजा का यह असूल था, जैसी राजा ने राजपाट अगले जो जो राजा भगी रतु उनके पहुंचने पर उनके कुल की भगती पूर्णूई तो भगवान ने क्या गंगा धरती पे आई और धरती पर गंगा आई तो वह बाकी कहानी आपने पड़िए मेरा यहां कहने का मतलब यह अभी कर्तव्य ही धर्म था, यह आपको क्या करना है, आपके कुल का कोई लक्ष होना चाहिए, तो किसे ने शत्रिय धर्म अपनाया भी हम तो जी संतों मापुर्शों की रक्षा ही करेंगे, सिर्फ हमारा यही धर्म है, हमारा हर बंदा किसी के लि कि हम यह करेंगे, सबने क्या किया है, भी भगती के अनुरूप अपना अपना कर्तव्य बांद लिया, अपना अपना धर्म बांद लिया, कुल का धर्म होता है, और उस कुल का धर्म है, भी मानलो, कोई मानलो, राजा भगिरत थे, रीशी भगिरत नहीं थे, भगिरत एक र परिवार होगे, पुलकुल की परंपरा किसको याद है, छोटे परिवार होगे, बोले जी हम तो अपने माबाप की याद में अस्पताल बनाएंगे, मरीजंगा फ्री एलाज करेंगे, तो अपना धरम बांद लिया, कोशीश करी, नहीं हुआ, अपने बच्चें ने कोशीश क करी आगे से आगे लोग कोशिक करते हैं तो ऐसे ही मैं चाहताँ हूँ हो भी आप अपना धर्म बांदो मतलब मेरा कहाना नहीं हमारा डिसक्शन क्या सकते हैं त Hug今日 हम इस ना पुछे को यमें इज्जत दे ना दे तो मुए हमें अपना धर्म निवाना है कि हमें सेवा करनी है qe करके हमें आपने आपसो त्यार कर रहा है यह फ्रों पर्षी हाने के बाद। तो सेवा किस रूप में बक्षे यह उसकी फर्जी है, लेकिन अपना और अपने आने वाले कुल को मकसद दो रोहानियत के प्रती, और इस मक्सद के लिए अपने आने वाले कुल को ट्रेंड करोन यह मकसद हमने चुना है और अगर यह पूरा ना हो पाया तो आगला आपने इसको पूरा करना है जैसे एक बाई मर्दाना की कहानी आपने सुनी होगी ना गुरू नानक देव जी के तो जो गुर्णानक देव माया porta बैई मर्दाना से पूछ बहुता ओगुझे मांगो क्या मँझत हो तो , अब मै नहीं पता है तरहीर का ओःत मैं आगे बताई हो अनौने के परीवार वालो में आगे बताई है मैं श्त कई बहुता kई मिरो जी कुर्णानी के बता ख़ा सत्रवी प्रिड़ी रागी शमिंदर पाल सिंग आये थे न डेरे में उस टम पिता इने स्टेज से बोला न वि ऐसे प्रिड़ियां तरती हैं भी अपने आपी तरती हैं फिर इनके पूर्वज भी डेरे में आये थे ये भी बोला था इनके पिता भी आये थे यह भी आये है अधिवी प्लिड़ियां तरना है उसमें क्या भी आप अपने कुल को अपने प्रिवार को धर्म दो मानलो जैसे क्या है अब ब्यंत सिंह एक नाम मेरे सामने दिखर रात हैं अलए बेंथ सिंग को मैं जानता हूं ये क्या करते हैं ये पेंटिंग का काम करते हैं को Being indem dye मालोद पेंटिंग मेरा हुनर है उनर है तो जी हम अपने कुल को अपने परिवार को भी अपने परिवार में आगे गुरु जी आएंगे गुरु जी को कोई ना कोई समान पेंट कराना होगा डेरे का सेवा में कोई भी कैजी हम तो दरबार के पेंटर बनेंगे और आने वाली कुल मेरी वो भी दरबार में पेंटिंग का काम करेगी सेवा करे गिलाकि और ये मेरी कुल का अपना धर्म है जो निवाना है मसला ये नहीं है आपका कमिटमेंट जो है वो हमेशा के लिए होता है आपना इनसाय है ये मानलोव फोजी है और जी मेरा धर्म है भी जहां आराम नाम पे भीड़ बनेगी मेरे को आर्मी की ट्रेनिंग है आपने बच्चे को भोजी बनाऊंगा या इस तोर पे त्यार करूंगा या किसी भी तोर पे धरम एक मकसद दूँगा जुरूरी नहीं है हर बंदा भोजी बनाना है लेकिन कोई भी एक मकसद दूँगा राम नाम के व्यवस्था के प्रती लेकिन सच अच्छे गुरू के साथ ऐसी व्यवस्थानी भी जो लोगों को तोड रही हो ज्यान भी होना चाहिए सिरफ करम नहीं होना चाहिए तो आप अपना डिफाइन करो अपने आपको मेरे से लिहाज निकाला होगे किसी से भी लिहाज निकालो कोई कहीं कुछ नहीं मिलना क्या क्या वरोसा है कल को मैं वफादार रहूंगा कि नहीं रहूंगा मेरे से पहले थे ना बहुत सारे ऐसे जो पिता जी को इतने बड़े बड़े पुमाजनक शबत बोलते थे सुने आपने एरे में आपको लगता होगा मोहित तो को भी गदार हो नहीं सकता जो लोग मितले मेर को जान रहे होंगे या जिनको लगता होगा मैं वफादार हूँ क्या वरोसा कि मेरे अंदर मन नहीं है मेरा कूंसा 10 माद बार कुल गया कुला होता तो मैं फेसबूक पे तोड़े ही बहास कर रहा होता वे नाम जपर रहा होता नजारे ले रहा हॉता सच खंड हैं तो मसलह आपका जिकर कर रहे हो, किसका गुरू का, किसके लिए तियार हो नहें गुरू के लिए, लेहाज किस की गुरू की, किसी बंदे से पालोगे तो उस बंदे को आप पढ़ लोगे, वो आपके लिए accessible है. अगर उसकी इतनी पकड़ हो पिताजी पे, तो पिताई तो मौने संत्कीर मज़ को पा गया फिर वो संत्स से बड़ा तो वो ही हो गया तो अब एक सैम जी लिख रहे हैं बुराई के खिलाफ बोलना भी धर्म होता है बोलिए आपका बोलना निश्कर्ष पे पहुंचे आपके बोलो आप बुराई की खिलाफ दूसरा हो ना उल्टा चलो बुराई के खिलाफ की वज़ाए सच्चाई के पक्ष में हो बुराई गलत है सच्चाई की क्योंकि बुराई मालो मैं कहूं भी नरेंदर मोदी गलत है इससे मैं सही नहीं हो जाता इससे मैं सही नहीं होता जब मैं बोलों भी डेरा मुखी संत डॉक्टर गुरुमित रामरहिम सिंग इंसा सही है, उनको सही ठहराने के लिए मुझे अगनी परिक्षा देनी पड़ेगी, मैं सही नहीं हूँ, तो मैं कैसे कहूंगा भी ये बंदा मेरी परक में सही है, इसलिए लोग बुराई के खिला देने का डर आपको सच्चाई के पक्ष में खड़ने नहीं देता, हजरत बिलाल ने यहीं तो किया था, मोदी गलत है या नहीं है, इसकी बजाए डेजा में हजूर पिताई सही है, यहां स्टैंड मजबूत कर लो ना, दवा के बोलो, सही है, मैं हम कह रहे हैं, अब जब आ आपकी कमियां देखने लगेंगे, भी आप कहां गलत हो, फिर वो आपको आपकी कमियां गिनाएंगे, भी आप तो खुद गलत हो, आप कैसे कह दोगे भी यह सही है, तो वो निंदक आपका फायदा करता है, आपकी कमियां गिनाता है, आप यहां गलत हो, यहां गलत हो, यह जरूरी है और आपको साफ सुतरा करने के लिए आपको आग में से गुजारना भी जरूरी है और ये गुरु परिक्षा लेगा ही लेगा तो ऐसा है भी मनसूर को सूरी चड़ना पड़ा तो इसमें एक बजन में लिखा आता है ना ये प्रेम अनुखा है यहां कदम कदम पे जिन्दगी का दोखा है ठीक है जब आप सच के पक्ष में खड़ोगे ना सच को सच साबित करने के लिए जब आप कदम उठाओगे दोखा किसके साथ हो रहा है आपके अपने साथ जिसको आप सच मान रहे हो क्या वो सच है क्या वो सच रहेगा रहेगा तो क्या आपके उस सच के पक्ष में भुवान उतरेगा और ऐसे में जो स्टेप को आप उठाने जा रहे हो वो किस बेस पे आपका विश्वास ही तो है ना भी ये सच है और तो आपके पास कोई प्रूफ नहीं है आपके पास क्या प्रूफ है भी हजुर पिता ही सच है सचे है उन्होंने कोई ग भंगती कहती है की पीठैस अच्छे है ये सच दुनिया सच कब मानेगी जब आप खुद सच्ची हो आप क्यों नहीं कह सकते फिक है क्यों नहीं बुक्ने बॉलाए पितैंसे न्र्दौस है टोकि बोकुद दोशी है जो कश्च अंगाँ चलितल तरसाफ नहीं है तो बो ले साथ विश्वास है जी बस उस विश्वास को साबित करने के लिए जब आप कदम उठाओगे उस कदम पे आपकी जिन्दगी दाओपे लग जाएगी आपकी जिन्दगी मजाक बन सकती है क्योंकि दुनिया के इसाब से पिता जी गलत है आपके इसाब से सही है आपने कदम उठा लिया जी पिता जी मेरा गुरू सही है मैं खड़ गया अड़के मैं कदम उठा लिया आपको पता ये कदम आपको भारी बढ़ सकता है आपकी समाज में इज़त खतम कर सकता आपका समाज में लेहाज खतम कर सकता है, आपका जितने चेहरे आपने जीए हैं समाज में, वो चेहरे खतम हो जाएंगे, आपको एक ही चेहरे के साथ जीना पड़ेगा, तो ये आपको सुधारता है, आपका गुरु के पक्ष में खड़ा होना, आपका विश्वास जितना जिंदगी के साथ खेल रहे हो, गुरु के विश्वास के दम पे, तो आपकी जिंदगी गुरु के उपर किये गए विश्वास पे टिकी है, और इस विश्वास को जीवित रखना गुरु का या कहो गुरु के रूप में भवान का मतलब करतव्य बन जाता है और जब आपका विश्वास जीतता है तब समाज आपके गुरु को सच्चा मानेगा ऐसे नहीं मानेगा कोट कुछ ही कह दे कोट तो ऐसे-एसे केस पड़े हैं 30-30 साल लोग जेल बहुता थे हैं हम कोट सा उसकी फाइल खोल के देखते हैं इतने लोग आप हैं दो चार जिनको पता है आप अपने दिल से पूछ लो और आप जवाब लिख दो आपने पिताजी के केस की फाइल खोली है कभी देखी भी है भी कैसी है खोली है उसमें क्या लिख है खोली है तो आपको पता है उसमें, कैसे पढ़ना है इसको, कैसे पता चलेगा, इसमें क्या जोटा है, क्या सच है, कैसे पता चलेगा, एक बाई ने लिखा भी सिरसर की शर्त लगाने पड़ दिए, शर्त नहीं जी, शर्त एक अलग मसला है, ये तो आप सफाई देने पर उतर होगे, ये तो अगर आपक तरक पे भी यकीन नहीं करते हैं, लोग आपके सबूत पे भी यकीन नहीं करते हैं, लोग आपके वेवार पे, आपकी अपनी सच्चाई पर यकीन करते हैं, आपको कोई बंदा आके कहे, आपको कोई बंदा आके बोलता है भी, आपका मानलो, कोई भी इलाका है, शुबोज सिरसा में गोपाल कंडह चुनाव लड़ रहा हैक गोकुल सितिया चुनाव लड़ रहा है आपको कि बंदा के बोले आर कोकुल सितिया ठीक और इसको वौट накंडा ठीक है इसको दे देक या फिर एक और एक दरवेश स्वामी चार्टर कुटनट है वह आप थीसरा कई यार ये तोनों तो ब्रस्ट है एक चार्टर अकाउंटन खड़ा हुआ है ये थोड़ा ही मांदार है अभी नया है इसको दे देते हैं आप किसकी बात पर यकीन करके वोट दोगे नेताओं के दावे पर आपका अपना भरोसे मंद आदमी है उसके विश्वास पर किसी पर वि हिश्वास क्यों हैं हो सकता है वो पैसे लेके बोल रहा हूँ आपको हिश्वास क्यों क्योंकि आप उसके वैवार को जानते हो आप उसके तोर तरीकों को जानते हो वो आपको सबूत अलाके नहीं दे रहा है भी कोपाल कंडा रगोकुल सेतिया या फिर यसी ये दरवे परत्याचियों के बाद कर रहा हूं, यह लोग सच्चे हैं। उसका वहवार आपको बताता है भी यार यह वेखती अगर कह रहा है तो इसकी बात में वजन है, आपका वहवार उसने सिरसर की शर्थ नहीं लगा यह आपके साथ। तो आपका अपना वहवार, आपकी अपनी अच्छाई बताती है भी आपको गुरू कैसा है यही वज़य ब्लॉक के साथ आज कोई नहीं खड़ा वही लोग खड़े हैं जो लोफर है इनको खाना पीना बस कोई मतलब नहीं है अभी 23 स्प्तंबर को इन्होंने वीडियो जारी किया नाम जारी क्या किया नाम चर्चा में एक सितंबर का यूपी वाले का वीडियो कोई होगा उस वीडियो का कुछ हिसा इन्होंने रिलीज कर दिया काट क्रिट के किया है अपनी तरफ से उसमें भी कुछ हिसा म्यूट कर दिया भी पता ना चले भी क्या है भी उसमें भी कुछ गलत बोल दिया होगा वह म्यूट कर जा रहा है तो क्यों कि जो डेरे की management का वैवार है वो उसी के अनरूप ही नकली वाले के जरीए पिता जी का वैवार प्रस्तुत करना चाहते हैं अगर वो असली गुरूत पिता जी को प्रस्तुत कर देंगे तो उसके comparison में management को लोगों ने लात मार देनी है इसलिए नकली क्यों प्रस्तुत किया अभी नकली का वैवार अगर घटिया होगा तब ही तो हम खपेंगे अगर नकली का वैवार असली की तरह हो जाएगा तो लोगों ने वारे लात मार देनी है भी प्रेंगों क्यों पाल रखा भी तो ने तो सिधा पिताई से सवाल पूछ पर चसह, जचालो इसे, इसने दंगे करा के संगत मरवाई, इसलिए उनोंने अपने जैसा ही गुरू बनाके बिठा लिःतालिया नकली, उनको पता है भी हमें स्विकार नहीं करेगा समाज, स्विकार कोम कर रहा है जो उनके जैसे लोफर हैं उनके जैसे लोफर बंदों कोई समा उनके जिसे जो लोफर हैं वो यूने स्विकार कर रहे हैं सच्चा ससंगी अन्खी आदमी नहीं करेगा आप आजमा के देख लो आपके सब आप अपने सुसाइटी में देखना आपको लगता हो जो विक्ति अन्खिया और कट्टा डेरा प्रेमी हैं बेशक वो डेरे जा रहा हो मैनेजमेंट के साथ नहीं खड़ेगा थोड़ा सा भी स्वावी मनी हो तो नहीं खड़ेगा तो यहीं व्यवस्ता है अब जितना अपने गुरू के प्रतिवफादार है स्वाविमानी है आपके गुरू के प्रतिवफादारी आपका अपने आपको साफ सुतरा रखना है हमारा अपने आपको साफ सुतरा रखना है हमारी गुरू के प्रतिवफादारी यही है अलग से न क्यों राफ्रेंस मॉडल पे हनीप्रित के चापलोस कितने हैं आप देखना हनीप्रित की फोटो डलेगी दो फेस्बूक अलग अलग आइडी होंगी एक आइडी पे दूनों आइडी पे हरोज फोटो डलेगी एक आइडी के ओपर एक दिन में 5000 लाइक सा जाएंगे उसी मॉडल पेड प्रमोशन के जरीए खड़ा कर रहे हैं पैसे देखे इस इस पोस्ट को अपने लाइक करवाना है इस इसको प्रमोट करना ता कि लोगों को लगे हनीप्रित एक रेफ्रेंस मॉडल पे है आपकी अपनी गुरू के प्रतीव अफादारी होगी तो क्या उकात है हनीप्रित की और क्या किसी और की जो आपके गुरू की जगा लेने की सोच भी ले होती नहीं है तबी ये सब कुछ है होती तो कोई अपनी हस्ती क्यों बनाएगा बराबर आपके क्यों हनीप्रित की हस्ती एस्टाबलिश की जा रही है जब रुहानियत का मूल नियम है कि अ जो अपनी हस्ती बना के थोड़ी पाया जाता है गुरू को एक बजन लिखते ने प्रयार देया रोगीया दा दारू नहीं जहांते रोग टूट जांदे दारू दर्शन आधी खांते आपको लगता है आपको कोई ऐसी बिमारी हुई जो दर्शनों के बिना टूटेगी नही अब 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 अपने आप से बूचिए कभी आपको लगा भी आपकी तवित खराब हो गई कि तब तक ठीक नहीं होगी जब तक पिताई आपको दर्शन नहीं देंगी अना प्रेम वाला रोग जिन्नों होवे यारो लग गया वो कितना भी आउंदी ना चैन किते फिरे पजया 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 फिर वो एक उसमें लाइन भी आती है वी वैद ना बस ढूंडता है उसको कुछ समझ नहीं आता क्या बिमारी है इसको है किसी के साथ हुआ हमारे साथ भी नहीं हुआ हमें प्रेम होता तो होती है यह शबत तम सच्चा होता ना जब हमारा प्रेम में मारे प्रेम में तड़क होती है हम ले आज ही पाल रहे है हम उमीद ही पाल रहे है अब यह प्रेम कोई पैदा थोड़ी किया जाता है यह तो म बजन में लिखा है, तो आप सोच ये हमने, कल मेरे को किसी ना बोल दिया, कई ये इतना और या रोडा आया आपने पेस्बुक पे कभी मांगा प्रेम, मैं कल बैठ के सोचूं ये सच मांगा तो कभी है ये नहीं, मैं इन नहीं मांगा तो मेरे साथ जितने लगे, उन्होंने क बिना भी हमार को और कुछ चाहिए नहीं, भी आपको रोटी खानी पसंदना आए, भी नाजी, दर्शन दो, तोई बात बने कि नहीं, जिस दिन दर्शन दो कि उसे दिन पकवान खाएंगे, भर मैं खाएंगे नहीं, नहीं हम तो खालेते हैं अपने शूंक के नुसर, प्र क् कि हमने शायद अपने गुरू को वो रुतबा दिया नहीं, जो हमें देना चाहिए था, और शायद हमें मौका मिला और हम देना चाहें, तो आप भी दे सकते हैं, तो खेर हम, आप अपना सबका अपना अपना जन जरीया है, आप इस पर विचार कीजिए, और बाकी चर्चा करते हैं, उन लोगों के लिए, जो अपने गुरू से अपना प्रेम ओड निवा गए, शहीद हो गए गुरू के प्रेम में इंसानियत की रक्षा के लिए, उन सब के लिए, मालिक उनको अपनी गोद में उंचा स्थान दे, और इस उमीद के साथ हजूर पिदय के चर्णों अगरी मेरदास बोलते हैं, भी मालिक तुझे लाज है, अब बहुत हो गया, तुद्या में रहमत कर, तुझे प्यार, मुहबत की राम में, हमें कोई दुख, तकलीफ ना आए, तो ऐसी रहमत बक्ष, वे सब को सुमती दे, किस तरह से देनी है, यह तु सब चांता है, जिस को यह से देनी है, यह सी देनी है, कि अधिनी है, थैस्वे थाज है, तंद अगरी झांता है, तरही घाई शुझे एंग्या सुमती देनी है, तुर्ण तरही ओन्सुए, तरही एयास।